Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ दो बहुत ही आसान और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी अम्मी के हाथ के अचार की रेसिपी। तो फिर चलिए वीडियो में फटाफट आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अम्मी बनाने वाली है साढ़े छः किलो Aam ka achar. अम्मी एक बार aam ka achar बना चुकी हैं, फिर मैं दोबारा मार्केट गई और आम लेकर आई। बहुत मुश्किल से आम मिला क्योंकि अभी मार्केट में पके आम मिल रहे हैं और बहुत ही मुश्किल से मुझे ये कच्चे आम मिले। और अभी हो रही है आम की कटिंग अचार बनाने के लिए। तो अम्मी बहुत ही मुशक्क़त से आम को काट रही हैं क्योंकि ये वाले आम का अंदर का जो गुठलियाँ हैं बहुत ज़्यादा हार्ड है, तो बहुत मुश्किल से कट रहा है। तो अभी अम्मी आम को काट रही हैं और इसको पानी में डालेंगी आम काटने के बाद। वैसे अगर आप चाहें तो aam ka achar बनाने के लिए इसको मार्केट में भी कटवा सकते हैं, उनके पास औजार होते हैं आम काटने के लिए, वो उससे इजीली कट जाता है। और मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं था, अभी बहुत ज़्यादा गर्मी चल रही है ना, तो मैं ज़्यादा देर रुक नहीं सकती थी <laughs> मार्केट में। और मैं आम उठाकर ले आई, लेकिन अम्मी के लिए मुश्किल हो गया क्योंकि ये कट ही नहीं रहा था। और ये वाली वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है और दो आम के अचार की रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ इसी वीडियो में। वीडियो को देखिएगा और पसंद आए तो प्लीज़ आप लोगों से दिली रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा। कच्चे आम में बहुत ज़्यादा कसावट पाया जाता है, ये इतने कसैले होते हैं कि अगर आप इसको ऐसे ही छोड़ दीजिएगा तो ये काले पड़ जाएंगे, इसलिए इसको काटने के बाद डायरेक्ट पानी में डाल दीजिए, इससे ये काला भी नहीं पड़ेगा और इसका कसावट भी दूर होगा। इसी तरह से सारे आम काट लीजिए और हाँ, पीस को थोड़ा बड़ा ही रखिएगा क्योंकि जब हम आम को मसाले में डालने के बाद रखते हैं तो वो सिकुड़ जाता है। तो जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इतना बड़ा पीस रखिएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अम्मी ने अचार के लिए सारे आम को टुकड़ों में काट लिया है और अब इसको पानी से धो रही हैं। इस पानी के बाद अम्मी इसको दो पानी से और धोएंगी। उसके बाद इसमें मिला दीजिए हल्दी। साढ़े छः किलो के आम में इन्होंने डाला है एक पैकेट पूरा हल्दी। छोटा वाला पैकेट जो हल्दी का आता है, ये पूरा हल्दी इसमें जाएगा और इसमें जाएगा दो ढक्कन नमक। अगर चम्मच की बात की जाए तो इसमें बीस से पच्चीस चम्मच नमक डला है। उसके बाद इसको खूब अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। फिर इसको खूब अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसको ढक कर रख दीजिए ओवरनाइट के लिए। आम में हल्दी नमक मिलाने के बाद इसको ओवरनाइट के लिए रखा जाता है। तो इसमें अच्छी तरह हल्दी और नमक मिक्स हो चुका है और इसको ओवरनाइट रख दिया अम्मी ने। फिर सुबह इसमें से पानी रिड्यूस हुआ था तो उन्होंने पानी को अलग निकाल लिया और आम को सूखने के लिए रख दिया। एक दिन का धूप लगने के बाद फिर अम्मी ने लिया Panch phoran, जिसमें पांच खड़े मसाले मिक्स होते हैं: मेथी दाना, सौंफ, ज़ीरा, अजवाइन, मंगरेला यानी कलौंजी। और ये Panch phoran है सौ ग्राम, जिसको ड्राई रोस्ट करने के बाद इसका फाइन पाउडर बना लीजिए।
यहाँ पर अम्मी ने लिया है सौ ग्राम धनिया पाउडर, जिसको हल्का सा रोस्ट कर लिया है, बिल्कुल हल्का सा, और चम्मच लगातार चलाते रहिएगा वरना ये जल जाएगी। या इसकी जगह आप साबुत धनिया ले लीजिए और उसको ड्राई रोस्ट कर लीजिए हल्की खुशबू आने तक। उसके बाद इसका फ़ाइन पाउडर बना लीजिए, जैसा कि Panch phoran का बनाया है। फिर इन मसालों को मिला देंगे आम में और फिर इसमें मिला दिया है लाल मिर्च पाउडर, सरसों तेल। और जब आम में हल्दी नमक लगा और उसको ओवरनाइट रखा गया तो उसमें से जो भी पानी छोड़ा था उसको भी इसमें मिला देंगे। तो जैसा कि अभी गर्मी चल रही है और इतने कड़ाके की धूप हो रही है कि जब आप इस तरह से दादी नानी स्टाइल aam ka achar बनाएंगे तो तीन से चार दिन में आराम से अचार बन जाएगी। वाह, इसको मिक्स करते करते इसकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा सोंधी और बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ रही है। आम में हल्दी नमक लगाने के बाद इसको ओवरनाइट के लिए रखा गया तो ये पानी छोड़ा और अगली सुबह इसको पानी में से छान कर निकालने के बाद इसको धूप दिखाया गया। तो इस काम में एक दिन लग गए और इसको फिर मसाले मिक्स करने के बाद अम्मी ने इसको दो दिन धूप में रखा और, और ये तीसरे दिन ही अच्छी तरह तैयार हो गया। अब ऐसा नहीं है कि अचार तैयार हो और एक ही दिन में इसको फिनिश कर दो। तो आम में अच्छी तरह मसाले हो चुके हैं मिक्स। और हाँ, इसमें थोड़ा सा और नमक भी मिलाया है अम्मी ने। हल्दी नमक इसमें पहले से मिला हुआ है तो इस टाइम पर आप चेक कर लें और थोड़ा सा ही नमक मिलाइएगा ज़रूरत अनुसार। तो अचार हो चुका है धूप में सुखाने के लिए रेडी। अब इसको किसी भी जार में भर लीजिए। इसमें तेल ज़्यादा डलता है जिससे aam ka achar सालों साल ख़राब नहीं होते हैं। तो अभी इसमें मैंने तेल ज़्यादा नहीं डाला है, एक दिन बाद मैं इसमें और तेल मिलाऊंगी। इसी टाइम भी पूरा तेल डाल सकते हैं या फिर बाद में भी मिला सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मसाले लगने के बाद ये दिखने में कितना यम्मी लग रहा है ना। तो बताइए किसका किसका फेवरेट अचार है और किसके किसके मुंह से पानी आया इस वीडियो को देखकर। वैसे मैं सारे इंग्रेडिएंट डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, वहां से भी आप चेक कर लीजिएगा। अचार तैयार होने के बाद इसको धूप में पकने के लिए रख दीजिए। तो जब तक अचार चल रहा है इसको धूप में सुखाना ज़रूरी है। अचार को धूप दिखाते रहिए और खाते रहिए। तो अब चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। और ये है खट्टी मीठी और तीखी अचार की recipe जिसको बना रही हूँ मैं। इसको बनाने के लिए मैंने लिया है डेढ़ किलो आम। पोटैटो पीलर की मदद से इसको अच्छी तरह छील लेंगे। उसके बाद इसको अच्छी तरह वॉश कर लेंगे। वैसे ये वाले अचार की recipe ना मेरे हिसाब से बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मैंने यूट्यूब पर देखा नहीं है इस टाइप का वीडियो। वैसे मैं श्योर नहीं हूँ, हो सकता है किसी ने इस recipe को ट्राई की होगी। सारे आम छीलने के बाद इसको हम अच्छी तरह धो लेंगे। उसके बाद फिर मैंने ले लिया है एक ग्रेटर और जो मोटा वाला साइड है ना, यहाँ से मैंने ट्राई किया तो यहाँ से बहुत ही ज़्यादा पतला पतला लच्छा निकल रहा था आम का। फिर मैंने इसको दूसरे साइड ग्रेट कर लिया और जो भी आम मैंने छिल कर रखे हुए हैं, छिल कर और धोकर उसको इसी तरह ग्रेट कर लेंगे। और जो गुठलियाँ बचेंगी उसको हम फेंकेंगे नहीं, अगर गुड़म्बा बना रहे हैं तो उसमें इसको डाल दीजिएगा। इसको ग्रेट करने में थोड़ा सा मेहनत लगेगा, लेकिन खाने में ये इतना ज़्यादा टेस्टी लगेगा कि आप इसको बार बार बनाना चाहेंगे। और यकीन मानिए ये वाली जो अचार की recipe है ना, ये वाली भी अम्मी बनाई थी एक सप्ताह पहले।
और मेरे घर में ये वाला अचार सबको इतना ज़्यादा पसंद आया कि सबने मिलकर इसको दो दिन में ख़त्म कर दिया। फिर मैंने सोचा कि ये वाली रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करना तो बनता है। अगर आपके साइड कच्चे आम नहीं मिल रहे हैं अभी तो इस रेसिपी को नेक्स्ट ईयर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी टेस्टी बनता है ये वाला अचार। तो काफ़ी मुशक्क़त के बाद मैंने सारे आम को ग्रेट कर लिया है और गुठलियों को मैंने अलग कर दिया है। तो मैं जो इस बार आम लेकर आई थी उसमें से कुछ आम पके हुए थे थोड़े थोड़े, तो उसको मैंने निकाल लिया है गुड़म्बा बनाने के लिए। और इसमें से जो गुठलियाँ निकली है उसको भी हम गुड़म्बा में डाल देंगे। आम मैंने ग्रेट कर लिया है और इसको निकाल लिया है एक प्लेट में। इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप देख लीजिएगा, अगर आपको तीखा कम पसंद है तो कम ही मिर्च डालिएगा। इसके बाद इसमें जाएगा नमक, जो मैंने लिया है वन एंड हाफ टी स्पून। इसके बाद इसमें जाएगा सरसों तेल, जो कि मैंने इसमें डाला है एक टेबल स्पून, यानी एक बड़ा चम्मच। और इसको बहुत ही अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें दिखा देंगे दो से तीन घंटे का धूप। और अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो एक दिन का धूप दिखा लीजिएगा। धूप दिखाने के लिए मैं इसको स्टील के प्लेट में निकाल रही हूँ और इसको चम्मच से फैला लेंगे। उसके बाद इसमें धूप दिखाएंगे। वैसे मैं इसमें तीन से चार घंटे का ही धूप दिखाने वाली हूँ। तो ये देखिए, तीन से चार घंटे के धूप में ही ये सूख चुका है थोड़ा थोड़ा। और इसको निकाल लेंगे एक क्लीन जार में। जार में निकालने से पहले इसको एक बार और अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। और हाँ, वीडियो अगर अच्छी लगी तो आप लोगों से दिली रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ, जो भी वीडियो अपलोड करूँ, आप तक वो वीडियो सबसे पहले पहुँचे। तो धूप दिखाने के बाद सारे मैंने अचार को जार में निकाल लिया। फिर उस पर से मैंने डाल दिया है चीनी, जो है एक चौथाई कप। उसके बाद इसको चम्मच से प्रेस कर लेंगे और फिर इस पर से मिला देंगे सरसों तेल। मैंने इसमें टोटल सरसों तेल मिलाया है टू टेबल स्पून। इसमें ज़्यादा तेल की ज़रूरत वैसे तो नहीं पड़ती है, लेकिन अगर आप इसको लंबे टाइम तक रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा और इसमें तेल मिला लीजिए, ज़्यादा मिलाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। और बस ये रेडी हो चुका है। एक दिन का धूप दिखाइए, उसके बाद इसको खाना शुरू कर दीजिए। आप इसको अगर इस बार ट्राई नहीं कर रहे हैं तो अगली बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी वाला अचार बनकर तैयार हुआ है। इंशाअल्लाह मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.